इस आध्यात्मे क्यान में प्रवेश करने से पहले गुरु और गारंग से कृपा की आचना करते हुए मंगला सुरंग करेंगे ताकि हम जो अध्यान कर रहे हैं उसका पूरा पूरा लाप प्राप्त हो सके जो की है कृष्ण प्रेम की प्राप्ति आनते मरंदस्या ज्यानन जना श्यालाख्या जक्षुरोन में दिता मेना तस्मै श्री कुरुवेना महां श्री जैतन्यामनो भेष्ठं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपह कदा महयं धदातिष्वा पधांतिकं नारायनम् नमस्कृत्या नरम् जैवानरूत्तमं दैवीम् सरस्वतेम् आसंत् ततो जाया मुधिरयेत् नष्ट प्रायेशु भत्रेशु नित्यं भाक्वत सेवयां भगवति युत्तम श्लोके भक्ति रभवति नैष्टिकेत् पंचतत्वात्मकं ग्रेश्वं भक्तरूपस्वरूपकं भक्तावतार भक्ताख्यं नामामी भक्तशक्तिकं आराथ्यो भगवात् ब्रजेशतनयस तत्थाम रिंधावनं रम्याकाचिदु पासन प्रजवदू वर्केनया कल्पिताव् श्रीमत्भागवतं प्रमानममलं प्रेमं पुमर्थो महाँ श्रीचैतन्यमाप्रभु मतमिदं तत्थाकरह नाप्रापरह करार विंदे नपदार विंधं मुखार विंदे वीनिवेशयंतं वतस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं वकुंदं मनसास्मरामे श्रीक्रेश गोविंदारे मुरारि एनात नारा यनभास देवा जिवे पिवस्वा मृतुमेत देवा गोविंदादामा धरमादवेति वन्षी विपुशितकरा नवनीरधाभा पीतां भरधरण भिंबपला धरोष्टा पुर्लेंद्रसुंदरमुकाद अरविंदनेत्रा रिष्वार्परं केमापी तत्व अहम नजानी ब्रशे वसंतं नवनीत चोरं गोपांगनाना शदकूल चोरं श्री राधिकाया रिधयस्य चोरं चोरा यदर्यं पुरुषं नमामी श्री क्रिष्व श्यामं मनसास्मरामी जया श्री क्रिष्व चैतन्या प्रभु नित्यनन्दा श्री अज्वेत पधाधारा श्री वासदीकार भक्त बिंदा हरी क्रिष्ण, हरी क्रिष्ण, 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 हरी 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 राम, हरी राम, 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 हरी हरी ग्रंत राश्री मत्भागवत्र महापुरान की इच्चाय हो प्रथम स्कंतेरवा अध्याई जिसका शीषर्ग है दित्राश्च द्वारा ग्रीहत्यार तो हमने देखा विदुर जी के उपदेश को सुनकर दित्राश्च अपनी पत्रिंगानधारी के सहित हेमाले की और प्रस अध्यादानकार चुके हैं वास्तों में भगतौ ब भगवान की भजन के लिए अपनी इच्चा से संकट सहने के लिए तैयार होना चाहिए ऐसे नहीं सोचना चाहिए कि संकट कासा में आएगा तो मैं बरदाश कर लूँगा लेकिन भक्त तो जान भूश कर भगवान की सिवा करने के लिए संकट सहने के लिए तयार होता है क्योंकि अब देखा जाएं तो जीवन का परम लाव है कृष्ण को प्रसंद करना अगर थोड़ी से संकट से कर इस भावतिक जगत को थोड़ा सा संकट या तपस्या कराखे हम बहुत बड़ा हाईस लक्ष प्राप्त कर रहे हैं तो यह बहुत सस्ता सोधा है ना जिसे रात में बहुत भैंकर भारिश हो रही हो तो खाले भारिश में कोई सर्दी भी पढ़ रही हो तो किसी को कहा जाए कि अब आ बाहर जाओ अज रात आ बाहर जाना वर्शा के नेचर हो तो उसे इसा लगेगा कि क्यो हो रहो में, मेरा लाब क्या होगा उसमें तो अगर हम उससे कहें कि आप अगर पूरी रात बाहर बारिश में रहोगे तो सुबह में आपको एक लाख रुपए दूगा तो फोरान मान जाएगा चाह ठीक है एक लाख रुपए तो मिल जाएगा एक रात बाहर रहूँगा भाकी ठोड़ा बुखार सा खांसी जब हो जाएगा तो डॉक्टर को दिखा कि दावाई ले लूँगा लेकिन एक लाक रुपे बहुत होता है बिखाएगा उसकर इसा लगएगा वरना अगर जादा इनकम होगी तो जाएगा ओर बड़ा बड़ा लाले देंगे वाहर आप रहोगे वाहर तो मैं तुम्हें एक करॉर रुप रुपया दूँगा तो वन्हों से ऊचनों ठीक है एक करॉर तो बहुत जादा होता है तो मदब कहने का अर्थी यह है कि इस बहुतिक स्यदत में थोड़ा से संकट, थोड़ी सी तपस्या यदि हम भगवान को प्रसन्न करने के लिए करते हैं और कि आज तो इस कल्यूग में तो इतनी कष्ट तपस्या, इतनी कटिन तपस्या बत्ताई भी नहीं गई क्योंकि शास्त्र कहता है कि सथ्यदत में भगवान को प्राप्त करने के लिए हमें बहुत-बहुत वश्यों तक ध्यान लगाना पड़ता था तपस्या करनी पड़ती जो बहुत बहुत वश्योता था लेकिन त्रेता या या यग्ये तुमा के त्रेता में क्या करना पड़ता था त्रेता युक में क्योंकि जीवों की आयू तिनी जादा नहीं थी तो बहुत-बहुत समय तक उनको तपस्या या ध्यान करने के आवश्य लिए करता नहीं होती थी बिल्के यग्य करने पड़ते तो बड़े बड़े यग्य अश्षत में युझा किया जाता थी और भी दूसरे बहुत सारे यग्य गउँँ थी यग्य के जाता थी लेकिन तरेता के माग जब द्वापुर द्वापुर में क्या करते थे, द्वापुरे परीचाया, द्वापुर में भगवान की विग्रह सेवा करते थे, और कलाउतत हरी किर्टन, उसी भल को, जैसे सत्युक को दिहान लगाने से, त्रेता योग में यग्या करने से, द्वापुर योग में विग्रह सेवा करने से, जो फल प्राप्त होता दारता कृष्णा प्राप्ति या कृष्णा के प्रेम की प्राप्ति वो कला उता हरी किर्थन, इस कल्योग में केवल हरी कीर्थन, कीर्थन का मत्दब होता है भगवान के पवित्र नाम का कीर्थन करना, भगवान की लीलाओं का कीर्थन, यानि भगव बगवान की कीर्थी को भयान करना बगवान की किर्थी तो शवन करना ये बगवान की नाम को जब करना ये जो है केवल भगवान की किर्थन द्वारा वाई भल इसकल योग में प्राप्त होता है तो उसके लिए हमें समय निकालना साहिए बगवान की कताओं को शवन करने के ल चाहिए और उसके लिए शरीर को कष्ट देना चाहिए कि ठीक है हमें सुबह सवेरे जो बहुत ही सत्तों बड़ी समय होता उसमें भगवान के पवित्र नाम का जब करना चाहिए जर्दी हो गर्मिय हो उसको मनद सहन करने के लिए हमें हमेशा रिदे से तैयार होना चाहिए अ इस बहुत तिक जगत में देखा है तो थोड़ी सी चीज कोई मनद सिम्फल्स की कोई चीज होती है तो उसको भी प्राप्ट करने के लिए हमें कर्ष्ट सेना पड़ता है और जो बहुत मेहनत से हमने धन अर्जित किया होता है उसको देना तो क्रिश्ण को प्राप्ट करने के लिए भी थोड़ा कश्ट हमें आवश अस्वी कार करना चाहिए तो देखा हमने कि गांधरी अपने पती के साथ दित्राश्ट के साथ है माले की ओजा चुकी और जब चले गए ये फिर क्या हुआ यहां आज हमें सूत को सामें बहुत ही सुनरी तीसे बता रहे हैं शोक्रम मैं खुताक्नीम विप्रान अठ्वा दिल गूबूमिरुक्मै क्रिहम प्रविष्टो गुरुवंदनाया नचा पश्यत बितराऊसाव भलींचा अझात शत्रु कृतामैत्रो हुताक्नीम विप्रान अत्वा च्वा धिलागुपूमिरुक्मै। विप्रान नत्वा तिलगो वोमिरुक्मै ग्रिहं प्रविष्टो गुरु वंदनाया नचा पष्यत पितराउसाउ वलीम्षाउ अजात शत्रु जात मतब जन्म लेना और अजात मतब जन्म नहीं लिया किसने शत्रु ने वह युदेश्टर महराज जिसके शत्रु ने कभी जन्म नहीं लिया हो अजात शत्रु का मतलब होता है न मनसा न जातो शत्रु अस्यसा अजात शत्रु यानि कि अब देखा जाए संसार में तो हमें बहुत आश्चरी लगेगा कि युदेश्टर महराज जिसकी आजे से ज़्यादा संसार जिसका शत्रु था उसके अपने भाई तक उसके शत्रु थे तो जिसे भाई मतलब दुरियोदन इत्याजी जो उसके तायाज चाया के बेटे थे तितराश्ट उनके काका श्री थे उनके बेटे थे और वो सब तो यहाँ पर लेकिन फिर भी कहा गया अजात शत्रु अजात शत्रु मनसन अजात शत्रु यह से बहले युदेश्टर महराज को अपने शत्रु मानते थे लेकिन युदेश्टर महराज ने कभी एक सेकेंड के लिए भी किसी को अपने शत्रु ने माना बहले ही वो जानते थे कि दुर्योदन इत्यादी सदे उनको मारने की योजनाए करते है थे परन्त उनके मन में कभी एक मिनट के लिए भी इसा नहीं आता था कि वो उनकी शत्रू है यहां पर हम देखें तो हमारा चित कितना अपवित्र है जिसको भी बस सदे हम सुचते है यह हमारा शत्रू है यह हमारा आहित चाहता है हर किसी के विश्य में हम सुचते है यह तो मेरा शत्रू ही है मेरे बारे में हमेशा बुरा ही बोला होगा या मेरे लिए कुछ बुरा ही सोच रहोगा अरे यह तो सब फ्रेंड्स जो होते न, अपने, जो class fellow में पहुच होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं, वो भी जब बाहर अपने घर में होते हैं, उन nghi 날 नहीं होते हैं, तब भी वो यही सोचते हैं कि वो मेरी दुश्मान है, बस इसे ही में हम लोग ग्रूप में हैं, परन तो कोई भी एक तुसरे का अच्छा नहीं चाहरा होता है, और रिदेर से कोई भी किसी के लिए सिंसिर नहीं होता है, दूसरों को तो चुड़ो, इतनी आश्चरी की बात ह हैं, आज कल तो अपने बच्चे माता पिता को भी अपना शत्रों मानते हैं, यह सोचते हैं कि माता पिता हैं हर वक्त हम लोगों को बोलते रहते हैं, यह मत करो, यह मत करो, इससे मत कहना हो, यह मत चरो, तो यह माता पिता हैं यह हमारे सबसे बड़े शत्रों हैं, बच्चे जिनके जीते माता पिता वो भी अपने माता पिता के विश्र में भी ऐसे सोचते है कि यह हमारे तैशी नहीं है, बलकि हमारे शत्रू है तो दूसरों के वहला क्या बात उनके विश्रे में कहीच है लेकिन विश्वास कीचे महराज यूदिष्टर ने कभी किसी को अपना शत्रो नहीं माना इस दिहें यहाँ पर अजात शत्रो कहा गया है तो वो क्या करते थे सुबह उटके कृटर, मुलब सुबह जो उनका डेली रोटीन था उसके विश्य में बता रहे है वो क्या करते थे मैत्रो मैत्रो का मतलब होता है देवताओं की पूझा करना मलब जैसे सूर्य देव की पूझा करना या इस तरह जो भी उनका नित्य कर्म होता था वो करते थे मैत्रो हुताग्नी हुताग्नी मतलब अगनी जला कर यग्य करते थे यह डेली करते थे उनका राजमेल अब यहाँ पर हम देखें कर अगनी में आहूती डालते थे, संध्यावंदन करते थे, और उसके बाद क्या करते थे, विप्रान नत्वा, विप्रान मतलब विप्रों को, ब्रह्मनों को नत्वा यानि के नमस्कार करते थे, केवल नमस्कार ही नहीं करते थे, बलकि क्या करते थे, तिल गो भूमी रुकम में तो तिल दान करते थे गो मलब गायें को दान करते थे गाये दान करते थे ब्रह्मनों को भूमे दान करते थे सोना दान करते थे तो मलब इतना ज्यादा दानी थे के ब्रह्मन दूर दूर से आते थे रोज ब्रह्मनों की बहुत बहुत संख्या यहां पर आते थे उनके महल में और वो सुभा प्राता संध्यावन्दन के बाद सब भ्रह्मनों को दान देते थे और यज्य करते थे ये ऐसे महान राजा थे जो पूरे भूमंदल का भूश्टा उनके सर पे हर उनकी राज्य में प्रजा बहुत ज्यादा संतुष्ट थी हर किसी को सुख संपति प्राप इतने सारे वक्ति इत्यादे करते थे आज कर तो हम देखें एक जीव को एक पुर्श को यदि एक घर भी चलना न होता है तो भी वो क्या बुलता है कि मेरे पस टाइम नहीं है मैं तो इतना फसा हुआ हूँ इतने कारिया होते हैं ये करना होता है ये पूरे भूमंदल के र बागवान के लिए समय नहीं है मेरे पास तो हमें सीखना चाहिए शास्त्रों से कि जीवन हमें मिला है इसलिए कि हम वास्तविक दुखों से दूर हो सकें तो वास्तविक दुख है चर्ण मिट्य उचराव आती तो जब तक हम भगवत भक्ती नहीं करेंगे तो हम अपने कमपर प्रविष्टम अपने गहर में आए वापिस से मैरा यह सब करने के बाद महल में वापिस आए तो क्यूं आए गुरू वढ़कर नमसकार करने के लिए अब यहाँ पर गूरु शब्द लिखा गया है गुरू जो है वो बहुत विस्तारिक शब्द है जिस्से आपने जो कुछ सीखा है वो आपका गुरु है तो यहाँ पर वो महल में आए हैं अपनी गुरु वन्दना के लिए वास्तों में बगतों प्रत्थम गुरु यदि किसी के होते हैं तो वो माता पिता होते हैं जीव अपनी माता पिता से बहुत कुछ सीखता है जब बच्चा छोटा होता है उसे चलना नहीं आता उसे बात करना नहीं आता वो माता पिता उसे हाथ से फकड़ कर चलना सिखाते हैं उनको बोलना सिखाते हैं उसे खाना पिना सिखाते हैं हर एक चीज उनको बताते हैं कि कै कैसे करना चाहिए, कैसे नहीं करना चाहिए। वास्तों में वही हमारे प्रत्थम गुरु हैं, जिन से हमने जीना सीखा है। तो यहां पर युद्धिष्टर महाराज कांग है ग्रिहम प्रविष्टो गुरु वंदनाया, गुरु जनों को प्रणाम करने के लिए, गुरु कोन है उनकी गर पे? दितराश्टर महाराज, गहनदारी महारानी और कुंदि देवी और विदुर, यह सब उनके गुरु हैं, तो हमें युद्धिष्टर महाराज से सीख लेनी चाहिए, कि सुभा उठकर पहले भगवान को प्रणाम करना चाहिए, वैशनों को प्रणाम करना चाहिए, उसके पास अपने माता पिता से आश्रवाद लेना चाहिए, यह रूटीन में होना चाहिए, कि हम अपने घर के भ प्रणाम करें, यह बहुत ज्यादा लाबदाईक है, अपने बढ़ूं के चरण चुकर, यदि हम उनसे आश्रवाद लेते हैं, तो उसे हमारा कल्याणी होता है, अगर कोई हमें आश्रवाद देगा, सुखी रहो, भगवान आप पे कृपा करें, अप अपनी भक्ती में उ यह अवश्य करना चाहिए, अभी हमें अन्यूश्यल लगता है, क्योंकि हमें इसा करते नहीं है इसलिए लगता है, लेकिन यह वास्तों में हमें करना चाहिए, माता पिता को, भड़ों को आदर देना चाहिए, सम्मान देना चाहिए, अब तो मानों यह बिल्कु समाप्त ह गया है माता पिता का आदर करना जैसे यह अब बहुत फिजूल लगता है चरंचुना घर में माता पिता इसे चरंचुके अश्वाद लेना इसे लगता है अभी यह बहुत पूराने जमाने की बात हो गए अब यह नहीं करना चाहिए परंतु आज यदि को अपनी शास्त्रों जास्वाद में देखें तो महराज युदेश्टर यहां तेखें श्री राम और यह जितने भी बढ़े हमारे अफ्तार हैं भगवान या जितने भी बैश्वन हैं वो अपनी माता पिता का बहुत आदर करते थे माता पिता गर में दादा दादी जो भी है उनका हमें वो इतना हैरत से देखता है कि यही तो कितना नया आचरान कर रहा है अजीव सा लगता है यह अजीव नहीं है यह जुरूरी है अवश्य हमें माता पिता को प्रणाम करना चाहिए रदे से उनका सम्मान करना चाहिए यह उनका अधिकार है तो यहां पर हम सुन रहे हैं कि यु को हम सिखाते हैं प्रणाम घरो आश्रवाद लो और फिर थोड़े बड़े हो जाते हैं फिर ऐसा लगता है कि बस सब भी हो गया तुमारा बड़े हो तुम लेकिन युदिष्टर महाराज यहां पर भूमंदल की राजा बने हुए हैं और ग्रहम प्रविष्टम गुरु वन् जती नहीं देखा क्या पित्तरों अपने पित्तरों को यानि दोनों चाचा कविदूर और दित्राश्र महाराज दोनों वहां पर नहीं थे इतना ज़्यादा दुखी हुए युदिष्टर महाराज वो डूंड रहे थे क्योंकि महल बहुत बड़ा था तो उनोंने सुचा शायद दूसरे कमरे में गए होंगे, दूसरे कमरे में गए, टेरस पे गए, धर उदर ढूंड रहे थे, कहीं पर भी नहीं मिले, उनके दोनों चाचा जी और साव बली महारानी और दोनों चाचा उन ढूंड रहे थे, ढूंड रहे थे, कहां से ले गए, रात को तो यहीं पर थे परन्तु क्योंकि विदुर जी ने उनको रात में ही बोला निकल जाओ किसी को बताना नहीं अगर बता दिया युदिश्टर को तो जानी नहीं देंगे अभी निकल जाओ तो वो तो रात में निकल गए अब सुबा को जब युदिश्टर महाराज आएं कमरे में तो व अन गाय भोमी तता स्वन अर्पित करके अपने नैतिक प्रात्थ काली न कर्म किये तत परिशाद्वे गुरुजनों को अभिवन्दन करने के लिए राज महर में प्रविष्ट हुए किन्तो उन्होंने ना तो अपने ताओ मिले और ना ही राजा सुबल की पुत्री गांधारी अर्थात पाई मिले शुलब रुपाज की इच्छाद्व जब रुपाजी कहते हैं महरा शुदिष्टर अत्यंत पवित्र राजा थे क्यूंकि वे सोयम ग्रस्त के सारे नाइतिक क्रिया कर्म किया करते थे ग्रस्तों को प्रात्तरकाल जल्दी चगना होता है और स्नान करने के बाद उन्हें प्रार्थना से अगनी में आहुती से ब्रामनों को भूमी गववों अन्त सोना आदी दन देकर तथा गुरुजनों को साधर नमस्कार करके अर्चा विक्र को अभिवादन करना होता है जो व्यक्ति शास्त्रों द्वारा नियत आदेशों का पालन करने को तैयार नहीं होते हैं वे केवल किताबी ज्यान से उत्तम व्यक्ति यानि नरोतम नहीं बन सकते आदोने ग्रस्तों को विभिन प्रकार की जीवन शैलियों का अभ्यास रहता है जैसे के वे देर से जतते हैं फिर बिना किसी प्रकार की उपर वर्णित शुद्धी के विस्तर में लेटे लेटे चाय पीते हैं गर के बच्चे अपने माता पिता को जो कुछ करते देखते हैं उसी का अभ्यास करते हैं अतेव साड़ी पीरी नरक क्रामी होती हैं वे जब तक साधू की संगती ना करें तब तक उन से किसी अच्छाय की आश्या नहीं की जा सकती बहुतिक तावादे मनुष्य दित्राष्ट्र की भांती विदूर जैसे साधू से शिक्षा ग्रान कर सकता है और इस प्रकार आधूनिक जीवन के प्रारंब प्रभावों से शुद्ध हो सकता है लेकिन महाराज युदिष्टर को महारा राज महल में राजा सुभर की पुत्री घंधारी समेथ उनके चाचाताव दित्राष्ट्र तथा विदूर नहीं मिले वे उन्हें देखने को सुप थे अतेव उन्होंने दित्राष्ट्र के निजी सचीव संजे से पूचा सुच्ची कहते हैं शुद्ध प्रभुपाजी ने बताया कि जिस प्रकार आज का संसार क्या सारे बरे लोग होते हैं गर में वो बेट पर लेटे लेटे साहे पीते हैं कोई संसकार नहीं है सुबाउटना नित्य कर्म करना भगवान को प्रणाम करना ब्रह्मणों को दान दक्षा देना ये सब कुछ करते नहीं है तो जाहर सी बाते हैं उनकी संतान भी ऐसे ही नारक ये जीवन की और आगे जा रही है तो हमें अवश शास्त्रों को पढ़ना साहिए और ऐसे शुद्धभक्तों से हमें सीखना साहिए कि हमें किस तरह से अपना जीवन व्यतीत करना साहिए आगे सूत्रों स्वामें कहते हैं तत्र संजय मासीनम प्रपच्छो त्विग्नमानसह गावल गणे क्वनस्तातो व्रिथो ही नश्च नेत्रयो तत्र संजय मासीनम प्रपच्छो त्विग्नमानसह गावल गणे क्वनस्तातो व्रिथो ही नश्च नेत्रयो तत्र संजय मासीनम प्रपच्छो त्विग्नमानसह गावल गणे क्वनस्तातो व्रिथो ही नश्च नेत्रयो तत्र संजय मासीनम तत्र मतलब वहाँ पर संजय यानि संजय को आसीनम बेठा अब जहां वो रोन रहे थे तो उनके दोनों ताश्री वेदुर और ताश्री दित्राश्र ये दोनों तो नहीं मिले परन्तो वहाँ पर उनकी बेंट संजय से हुई तत्र संजय मासीनम संजय बेठे हुए थे तो प्रपच्चो द्विग्नमानसा प्रपच्चो उनसे पूछा कैसे पूछा उनकी हिस्तिती कैसे थी उद्विग्नमानसा बहुत दुखी थे वास्तु में जब युदिष्टर माराज ने दित्राष्टर को नहीं देखा तो वो शोक से तरपने लगे उन्हें बहुत रिदे में आशंका हो रही थी कि पता नहीं क्या मेने कुछ ऐसा कर दिया जो ताजश्रीम उसे रूट कर चले गए कहीं अपने पुत्रों को याद करके वो अक्सर रोते थे गांधारी बहुत दुखी होते थी क्योंकि उनकी सो पुत्रों की हत्या होई थी तो गांधारी को इसे लिए तपस्वी नहीं कहा गया ये कितने दुख की बात है न कि एक माता की सो पुत्रों की हत्या हो जाए और जिनके कारण उनकी हत्या होई है वो उनहीं के गर में रह रहे तो युदिश्टा माराज को हमेशा शंका रहती थी कि कहीं इनके घांधारी और दित्राश के रिदय में मेरे लिए बहुत दुख होगा मुझे देखते होंगे तो उनको अपने पुत्रियाहत तो जरूर आते होंगे न तो यही सोच रहे थी युदिश्टा माराज कि क्यो कि मैंने इनके सो पुत्रों को मेरे कारण मार गये हैं तो यह ऐसा नहों कि इन्होंने आत्मात्या कर दियो यह बहुत जादा दुखी होगे मुझे छोड़कर चले होंगे चले गये हैं पता नहीं उनके रिदय में कैसे हैं मना बहुत सारी आशंका है उद्विगन मानसा तो बहुत चिंता से पूरित हो गए बहुत बहुत दुखी कंड से उन्होंने संजे संजे जो के दितराष्ट महाराज के सेकेटरी थे मना सारी सीक्रिट्स उनको बता थे दितराष्ट महाराज के और यहां तक कि गीता भी संजे नहीं दितराष्ट महाराज को सुनाई जब भोनी वाला था, तब वेद वियास जी आये थे, और दितराश्टो को कहा, कि मैं आपको, अगर आप शाहो तो मैं आपको चक्षु दे सकता हूँ, दिव्य चक्षु, दिव्य दृष्टी दे सकता हूँ, जिसके कारण आप यहाँ पर बेटे बेटे युद्ध में जो कुछ ह हो रहा है, वो आप देख सकते हो, अब दितराश्टो ने वेद वियास जी को कहा, नहीं नहीं, मैंने जिन बच्चों को पाउँ पाउँ चलता हूँ नहीं देखा, जिनकी छोटे जब बच्च्पन में वो जो शरारतें कर रहे थे, वो जो इतने मन भावनी द्रिश्य थे, वो मैंने नहीं देखे, तो मैं उनको मरता हुआ नहीं देखना चाहता, और वो भी, अब मैं उन्हें पहसान होगा भी नहीं, कि कौन मरा, किसी की अत्या होगी, तो मुझे ये भी पत्ता नहीं चलेगा, कि ये दुर्योदन है, या भीम है, कि कौन है, मुझे पत्ता भी नह चलेगा, तो मैंने तो सधेव जीवन में सुनना सिखा है तो आप पे न, ये दिविये दृष्टी संजे को दे दीजिए संजे मुझे बताएगा क्योंकि उनकी अंकों से मैं देखूंगा, तो फिर वेद्वियास जी ने संजे को दिविये दृष्टी को एक साथ देख सकते थे जैसे हम लोगों की दृष्टी एक जगा पर होती है, तो दूसरी जगा को ने देख सकते, लेकिन संजे पूरे युद्वूमी में सारी युद्धाओं को देख सकते थे और यहां तक कि उनके रिदय में जो बात चलती थी युद्धाओं के रिदय में जो बात चलती थी वो भी वो समझ जाते थे तो बहुत ही और संजे तो संजे को युद्वूमी महराज कह रहे हैं गावल गणे को नस्ता तो है गवल गवल गण पुत्र यानि उनके पिताश्री का नाम था संजे के गावल गणे संजे तो उनसे का कन जो मेरे ताथ है मेरे ताश्री मेरे पिताश्री के मनब ताश्री मनब जो मेरे बड़े पिताश्री है तो युद्विश्टर महराज दितराश्र महराज को हमेशा अपने पिताश्री ताश्री के करी पुकारते थे और बोले वो तो वो वृद्धा हो गए हैं इस अवस्ता में और हीनश्य नेत्रयो और इसके साथ उनके पास नेत्र भी नहीं है तो आप मुझे बताओ वो हैं किदर अक्केले वो गए कहां पूरे महल में मैंने देखा वो नहीं थे तो किदर जले गए हैं अनुवाज चिंता से पूरित महराज युदिष्ट और संजे की ओर मुडे और वहां बेठे थे और उन से पूर्चाहे संजे हमारे वृद्ध तथा अंधिताओ कहां से ले गए हैं आगे कहते हैं अंबाच हत पुत्रार्त्वा पित्र व्यक्वा कत सुहुर्थ अभिमय्य कृत प्रक्ये हत बंधु सभार्ययां आशन समानह शमलं गंगायां दुखत दुखितो पतत अंबाच हत पुत्रार्ता पित्रि व्यक्वा कत सुहुर्थ अभिमय्य कृत प्रक्ये हत बंधु सभार्ययां आशन समानह शमलं गंगायां दुखितो पतत अंबाच हत पुत्रार्तो अंबा यानि मेरी माताश्री यानि कि जो बड़ी माताश्री गांधारी हैं वो भी हत पुत्रा जिनके सारे पुत्र हमारे कारण मारे गए हैं वो कितनी दुखी आरता हैं वो सदेव दुखी ही रहती होंगी वो माता जिसके सो पुत्र मारे गए वो कितनी दुखी होगी और पित्रव्या चाचा विदुर को कहां गत गए हैं। सुहुर्द वो जो हमारे सदेव हितेशी रहे हैं। सदेव हमारे भले की विश्रे में ही सोचते थे। चाचा विदुर नहीं मिल रहे हैं। मेरी माता घंधारी नहीं मिल रहे हैं। मेरे ताज श्री नहीं मिल रहे हैं, आप बताएं, वो सब कहां गहें, अपी मईय कृतब रग्ये, मईय यानि मुझ को कृतब रग्ये, यानि कृतब न हत बंदू, सारे यहां पर दितराश्र, सोरे, युदिष्टर महराज, अपने आपको, दितराश्र के सारे पुत्रों का ह पत्यारा अनुभा करते हुए कहते हैं, कि मईय कृतब रग्ये, हतब अन्धू सबारिया, कि जिनके सारे पुत्रों की हत्या हो चुकी हैं, वो मेरी ताज्री और उनकी पत्री, गांधारी, वो दोनों कहां गए हैं, क्योंकि आशन समाना शमलम, कि मिनिसंदे मैंने बहुत अपराद की हैं, मैं जानता हूँ, कि मैं ही बहुत बढ़ा अपरादी हूँ, तो वो निसंदे मुझे ही अपरादी मान रहे हैं, तो फिर मेरे साथ वो रहना नहीं चाह रहे होंगे, इसलिए गंगायम दुखी तो पत्त, इसलिए मुझे से लग रहा है, कि कहीं अपने दुख बरदास्ट नहीं हो सका, तो क्या वो गंगा में तो नहीं कूट कर मर गए हैं, तो यहां पर वो बता रहे हैं, कि संजे, अपने पुद्रों के मरने के बाद, वो बहुँच ज़्यादा दुखी रहते थे, और वो यह सूच कर, कि क्यूंकि उनके पुद्रों को मरने मारनी का सहरा पाप मुझे पर लगा है तो उन्होंने क्या किया है कि खुद अपनी आत्मा हत्या कर दिये ताकि उनको मारने का बाप भी मुझे लगे इसलिए उन्होंने गंगा में कूद कर जान ले ली या फिर वो बहुत ज़्यादा दुखी है क्योंकि उन्होंने गंगा में कूद कर जान ले दी होगी अनुवात मेरी शुप सिंतक साचा विदूर तथा अपने पुत्रों की निधन से अत्यांत शोक मगनन वाता गांधारी का है मेरी ताव दित्राश्र भी अपने समस पुत्रों तथा पौत्रों की मृत्यों के कारण शोकार्थ दे निससंदे हमें अत्यांत क्रितत नहूं अतेव क्या वे मेरी अपरादों को अत्यांत गंभीर मानकर अपनी पत्नी सहीद गंगा में कूद पड़े श्रपरभवपाद की चाहो श्रपरभवपाजी केरते हैं पांडवों ने और विशेश रूप से महराज युदिष्टर तथा अर्जुद ने कुरुक्षेत्र युद्ध के परवर्ती प्रभववों की पूर्ण कलपना कर ली थी अतेव अर्जुद ने युद्ध करने से इनकार कर दिया था यह युद्ध भगवान की इच्छा से हुआ था लेकिन पारिवारिक शोग के प्रभव उसी तरह सत्य उत्रे जेसा उन्होंने पहले से सोच रखा था महरा युदिष्टर अपने ताउधित्राश्र तथा ताई गांधारी की दुरदशा के प्रती सदेव सचे थे अतिव उनकी व्रिद्धा आवस्था में तथा दुखी आवस्थाओं में यथा संभव परवाह करते रहते थे अतिव जब उन्हें राजमेहल में अपने ताउध तथा ताई नहीं मिले तो स्वभाविक था कि उन्हें संदे होता और उन्होंने सोचा कि विगंगा के जैल में डूब करे उन्होंने अपने आपको कृतक न माना क्यूंकि जब सारे पांडव पित्र विहीन थे तो महाराजा धित्राष्ट्र ने उन्हें रहने की राजसी सुविधाय प्रदान की थी किन्तु एक वे हैं कि बदले में उन्होंने दित्राष्ट्र के सारे पुत्रों को कुक्षित्र के युद्र में मात धाला पुन्यात्मा की रूप में महाराज युद्ष्ट्र ने अपने सारे अपरिहारे दुश कर्मों पर विचार किया किन्तु कभी भी अपने ताउ तथा उनकी दल के दुश कर्मों के विशे में नहीं सोचा दित्राष्ट्र भगवान की इच्छा से ही अपने दुश कर्मों के फल भोग चुके थे लेकिन माराज युद्ष्ट्र अपने अपरिहारे दुश कर्मों के ही विशे में सोच रहे थे एक उत्तम मनुश्य तथा भगवत भगत का यही स्वबा होता है भगत कभी भी दूसरों में दोश नहीं देखता अपितु अपने दोशों को ही खोजने का प्रियास करता है और जहां तक सम्भव होता है उन्हें सुधारने का प्रियास करता है देखा कि जब महत्ताव श्री दित्राश्ट्र और गांधारी जी नहीं मिले तो युदिश्टा महराज अपने को ही कृतग न मानने थे कि ये तो सदेव से हमारी सुहुर्द थे सदेव हमारी जब हम छोटे होते थे महराज पांड़ो की जब मृत्य हो गई थी तब इनी की द्वारा तो हमारा भालन पोश्चन हुआ और मैं कितना कृतग नहूँ अपने ही ताओं के सारे पुत्रों को मार डाला तो अवश्य है उनके रिदे में हमेरे लिए ऐसी भावना आई होगी कि इसके साथ हम रेते नहीं है या प्रा दिये तो अपने आपको गंगा में कूत कर माहर डालाओगा क्योंकि गंगा इनका जो भवन था युदिष्ट्र महराज का वो गंगा के किनारे परी था तो उनको ऐसा लग रहा था शुट्र प्रोपा जी बूलते है कि युदिष्ट्र महराज के अंदर वैश्णों के सारे गुण थे वैश्णों का प्रत्थम गुण होता है कि वो अपने छोटी से छोटी गलती को भी बहुत बड़ा देखता है हालांगे युदिष्ट्र महराज का कोई अपराद नहीं था क्योंकि उन्होंने जो युद्ध किया था वो बागवान स्री कुष्ण के इच्छा से किया था भरंतु वो फिर भी अपने आपको अपरादी मान रहे है लेकिन उन सामने वाले जो धल था दुर्योदा नित्या अपराद को नहीं देख रहे हैं कि उन्होंने कितना मेरे साथ बुरा किया था क्या क्या उन्होंने हमें कष्ट दिया जिसकी कारण हमें युद्ध करना बड़ा वो नहीं देख रहे हैं फिर भी अपने अंदर ही दोश देख रहे हैं शुला प्रभपाजी बोलते हैं वैश दूसरों के अंदर अपरात खोश-खोश के निकालते हैं। इतना अच्छा कोई काम करेगा ना फिर भी हम देखेंगे नहीं। उसके अंदर कहीं से मुझे दोश दिखे तो मैं उस दोश को चानू। बस तो मैं वैश्णों की यहाँ परिपाठी वैश्णों का यहाँ संसकार होना चाहिए कि वो दूसरों के अंदर अच्छाई को डूढ़े और अपने अंदर बुराई को डूढ़े। तो यहाँ युदिश्टर महराज इसी कामें इसी की सीख दे रहे हैं। और आगे कहते हैं कि पितर्यू परते पांडव। सर्वान्नह सुहदाशिश्षों। अरक्षतां व्यसनतह। पित्रव्यों ग्वागतावितह। पितर्यू परते पांडव सर्वान सुहर्दः शिशोन अरक्षताम व्यसनत पित्र व्यावक गतावित पितर्यू परते पांडव पितर्यू यानि मेरे अपने जो पिताश्री थे उपरते उनके मरने के बाद पांडव माराज जो पांडव माराज थे उनकी मिर्त्यू के उपरते शर्वान सुहर्दः शिशोन शर्वान मतब समस्त हम सब को सुहर्दः बहुत ही अच्छे तरीके से शुबचिंत की तरह शि यही दोनों दोनों को विदुर जी और दितराष्टर जी इन्होंने बच्चियों की तरह सुहूर्दासुष जुच्च शुशु tutorial बच्चों की तरह हमारी परवर्ष्ट जिस तरह से अपने बच्चों की आउनोंने परवर्ष उच्झी वास्तों में अगर ये सिर्फ विदुर्जी के लिए कहते तो फिर पंती थी बात लेकिन दित्राष्ट्र जो सदे उनको संकट देते रहते थे जिनके कारण वो सदे मृत्यों की योजना बनती रहते थी यहाँ पर किस तरह से पांडों के पुत्रों की मृत्यों लेकिन फिर भी जब ये छोटे थे तब दित्राष्ट्र महाराज ने वास्तों में उनकी अना सुरक्षा के थी क्योंकि जब बहुत जादा जब अभी पांडों की मृत्यों हो गए थी ये छोटे थे वानमास में से जब आये थे तो जिस प्रकार से उन्होंने अपने बच्चों को दुराचारिय के पास बेजा था शिक्षा के लिए उसी तरह से पांडों को बेजा था ये नहीं कहा था कि नहीं पांडों को उनको भी शिक्षा दी थी और उसके अत्रिक्त जो भी राजसी डंग से उनका भी पालन पोशन हुआ था जिस प्राकार से उनकी पुत्रों का हुआ था तो उसके बास जब बड़े हो गए थे दो दुर्योधन की ईश्या के कारण उनके हमेशा उनसे नहीं बनती थी और उनकी मृत्यों की होचना दुर्योधन बनाता था तो उसके साथ दितराश्टर भी मिला हो ओता था लेकिन पहले तो उनका बहुत अच्से से संसकार उनको दि कुछ थे मतलब हमाले जैसे दोशों को नहीं देख रहे हैं लेकिन सरसों के दाने के बराबर उन्होंने जो पुन्य किये हैं वो देख रहे हैं कि इतना उन्होंने हमारे सा था वास्तों में अगर उन्होंने पालन पुसं किया था राजसी डंग से उनका तो ये उनका अधि कर मिलना चाहिए था तो दितराश्टर ने बले उनके मन में चना होती हो लेकिन फिर भी उनको ऐसा करना बढ़ा कुंती महारा ने थी बीश में पितामाते विदुर का कशे तो उनके रहते वो उनके साथ अन्याय तो नहीं कर सकते थे लेकिन वास्तों में एक वैश्णों का ग कर रहा है थोड़ा सभी यदि किसी ने हमारे सब भला किया हो तो उसी क्यों हमारे दरिश्टी जानी साहिए तो कह रहे हैं कि अरक्षताम व्यसन अतहा अरक्षताम कि उन्होंने हमारी रक्षा की सभी प्रका के संकटों से पित्र व्याव क्वा गतावत वो हमारे पित्र के स वो दोनों पित्र यानि काकाश्री विदूर और दित्राश्रशी वो दोनों कहां गए हैं संजी से पुछते हैं जब मेरे पिता पांड़ों के मृत्यों हो गई और हम सभी छोटे छोटे बालक थे तो इन दोनों बड़े साचाओं ने हमें समस्त प्रकार की विपत्तियों से बचाया था वे सादेव हमारी शुप जिन तक रहे हैं हाई वे यहां से कहां चले गए तो इतना विदूर युदिश्र महाराज संजे से पुछते हैं उसके उपरांद हमें संजी बताएंगी युदिश्र महाराज को कि वो कहां गए हैं और बहुत ही सुन्दर उप्तेश आगे आएगा तुपा करके मेरे साथ रहेगा और मेरे लिए ब्रार्थन आवश्य कीचिएगा कि मैं अपनी सेवा और सादना को अच्छे तरीके से कर सकूँ हरे गुष्ण हरे गुष्ण